Hello friends, welcome back our YouTube channel. Guys स्वागत है आपका हमारे YouTube channel IMR option में। तो गाइस इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं ट्रेडिंग व्यू चार्ट के दो फ्री indicators जो काफ़ी अमेजिंग वर्क करते हैं। और गाइस मैं आपको बताना चाहता हूं, जैसे कि आप वीडियो का थंबनेल आपने देखा होगा, यदि गाइस आप जो है लॉन्ग एंट्री लेकर ट्रेड करना चाहते हैं तभी आप इस वीडियो को देखें। यदि गाइस आप चाहते हैं कि छोटी छोटी एंट्री लें तो गाइस ये वीडियो आपके लिए नहीं है। यदि आपका एक बड़ा टारगेट है, आप मार्केट से बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी में प्रॉफिट अर्न करना चाहते हैं, तभी ये इंडिकेटर आपके लिए है। गाइस ये कंप्लीट वीडियो आपको देखनी है और इस कंप्लीट वीडियो में आपको सारी कंडीशंस और सारी लिमिटेशंस इस इंडिकेटर की बताऊंगा। तो गाइस वीडियो को पूरा देखना है, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। और गाइस यदि हम आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को ऑन कर दें, जिससे हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। और गाइस यदि आप मार्केट में नए हैं और आपको ट्रेडिंग करना नहीं आता है तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर हम आपको मार्केट का लाइव अपडेट प्रोवाइड कराते हैं। तो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। गाइस सबसे पहले आपको अपना ट्रेडिंग व्यू चार्ट ओपन कर लेना है। ट्रेडिंग व्यू चार्ट ओपन करने के बाद गाइस आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होगा। तो देखिए गाइस यहाँ पे ट्रेडिंग व्यू चार्ट ओपन हो चुका है। अब गाइस क्या है कि मैंने यहाँ पर इंडिकेटर ऑलरेडी लगा के रखा हुआ है। तो गाइस मैंने यहाँ पर दो इंडिकेटर यूज किए हैं। हमारा फर्स्ट इंडिकेटर है जो हमें एंट्री प्रोवाइड कराएगा और जो सेकंड इंडिकेटर है वो हमें एग्जिट पॉइंट के बारे में बताएगा। तो गाइस देखिए बात करते हैं इस इंडिकेटर की क्या इसमें आपको कैसे एंट्री लेनी है। तो गाइस बात करते हैं यहाँ पर पुट में एंट्री लेने की। तो देखिए गाइस जब हमारी रेड लाइन ग्रीन लाइन को क्रॉस करेगी, यानी हमारी रेड लाइन ऊपर होनी चाहिए, तब हमें पुट ऑप्शन में एंट्री लेनी है। तो गाइस ये शो करता है कि हमारा जो मार्केट है वो हमारा डाउन ट्रेंड में है। तो गाइस आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि कितना बड़ा इसने मार्केट में यहाँ पर ट्रेंड किया है। अब गाइस देखिए जो सेकंड इंडिकेटर है वो हमारा बताएगा कि आपको कब तक एंट्री लेनी है। अब गाइस अगर आप इसी एंट्री को यहाँ पर मेजर करके देखते हैं कि हमारा टारगेट, पहला जो टारगेट था वो कितने पॉइंटों का था, तो आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि ये हमारा 300 प्लस आपको टारगेट यहाँ पर मिलेगा। तो गाइस देखिए अब इसकी कंडीशंस मैं आपको बता दूँ कि आपको कैसे इसमें एंट्री लेनी है। तो गाइस देखिए जब हमारा फर्स्ट इंडिकेटर है जो मैंने आपको बताया था अभी, यानी कि जो हमारी रेड लाइन है वो ग्रीन लाइन को क्रॉस कर देगी, तभी आपको एंट्री लेनी है। उसके बाद देखिए आपको कंटिन्यू तब तक रखना है जब तक कि हमारा अलग कैंडल नहीं बन जाए या हमारी कोई सी भी लाइन अलग लाइन को क्रॉस ना कर दे। यानी कि अगर जब रेड लाइन ऊपर है, अगर ग्रीन लाइन ऊपर हो जाती है तभी आपको एग्जिट करना है, उससे पहले गाइस आपको एंट्री नहीं लेनी है। अब गाइस देखिए ये एंट्री छोटे पॉइंटों के लिए इसलिए नहीं है क्योंकि इसमें जो है कि बहुत ही लंबा टारगेट है। अब अगर आप छोटे ट्रेड करते हैं तो आप या तो टारगेट कम ही अचीव कर पाएंगे या आप अपना लॉस कर सकते हैं। अब गाइस बात करते हैं इसमें कॉल में एंट्री लेनी। तो देखिए गाइस यहाँ पर जो है इसने ग्रीन लाइन ने क्रॉस किया है रेड लाइन को। अब जैसे ही ग्रीन लाइन ने रेड लाइन को क्रॉस किया है तभी आपको एंट्री यहाँ पर लेनी है। उसके बाद गाइस जो नीचे वाला हिस्टोग्राम है उसका कलर भी हमारा सेम ही होना चाहिए, यानी कि उसका कलर भी ग्रीन होना चाहिए।
उसके बाद गाइज़ आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि हमारा जो मार्केट है वो कितना ऊपर गया है। तो गाइज़ आप देख सकते हैं अब गाइज़ क्या है कि इसमें छोटे छोटे जो है कि निगेटिव पॉइंट भी बनते हैं। अब देखिए गाइज़ यहाँ पर आप देखते हैं तो 400 पॉइंट के आसपास यहाँ यहाँ पर आपको मार्केट ने ट्रेंड किया है। उसके बाद गाइज़ देखिए छोटे छोटे जो पॉइंट यहाँ पर बनते हैं, यानी कि रेड कलर के पॉइंट बनते हैं, उनसे आपको घबराना नहीं है। इसलिए मैं कहता हूँ कि आपको इस छोटी एंट्री नहीं लेनी है, आपको एक बड़ा टारगेट करके ही एंट्री लेनी है। अब गाइज़ इसमें आप कोई से पॉइंट भी मेजर करके देख सकते हैं तो आपको हंड्रेड पॉइंट आसानी से इस पर मिल जाएंगे। उसके बाद देखिएगा एक एंट्री हमारे यहाँ पर बन रही है। तो जैसे ही हमारा लाइन ने क्रॉस किया है, यानी कि ग्रीन लाइन ने रेड लाइन को क्रॉस किया है, तभी हमें एंट्री लेनी है। उसके बाद गाइस देखिए यहाँ पर भी एक एंट्री हमारी बनी है। तो आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि यहाँ पर भी मार्केट ने कितना अच्छा मूव किया है डाउन ट्रेंड में। तो गाइस इसी इंडिकेटर की हेल्प से आप बहुत ही लंबे लंबे टारगेट अचीव कर सकते हैं, यानी कि आपका जो कैपिटल है वो चार गुने से लेकर दस गुना तक आसानी से हो जाएगा। तो गाइस वीडियो को पूरा देखना है, क्योंकि लास्ट में मैं इस इंडिकेटर की सेटिंग आपको बताने वाला हूँ, क्योंकि गाइस बिना सेटिंग के इंडिकेटर वर्क नहीं करता। अब गाइस आप इसी इंडिकेटर को जो हमारा सिग्नल यहाँ पर मिला था, यदि गाइस आप इसी सिग्नल को जो है कि यहाँ पर मेजर करके देखते हैं तो आपको 700 पॉइंट के आसपास मार्केट ने ट्रेंड किया है, यानी कि पूरे दिन मार्केट जो है हमारा एक ट्रेंड में ही यहाँ पर चला है। तो गाइस आप यहाँ पर देख रहे हो, आप किसी भी पॉइंट को यहाँ पर मेज कर, मेजर कर सकते हैं, आपको जो है कि हंड्रेड पॉइंट प्लस ही यहाँ पर मिलेंगे। उससे कम का गाइस गारंटी है कि आपको हंड्रेड पॉइंट से कम यहाँ पर कोई भी ट्रेड नहीं मिल पाएगी। तो गाइस जो हंड्रेड पॉइंट प्लस ही ट्रेड करना चाहते हैं वही इस इंडिकेटर का यूज करें, वरना आपको नहीं करना। आप देखिएगा आप छोटा सा छोटी ट्रेड भी अगर करते हैं तो भी आपको हंड्रेड प्लस पॉइंट की यहाँ पर मिलने मिलेगी। हंड्रेड पॉइंट से कम की कोई भी ट्रेड यहाँ पर नहीं मिलेगी आपको। तो गाइस जो हंड्रेड से कम की ट्रेड करना चाहते हैं वो इस इंडिकेटर का यूज ना करें। तो गाइज आगे चलते हैं, आप इस ट्रेड को भी आप मेजर करके देख सकते हैं। तो गाइज ये ट्रेड भी जो है हमारी 150 के आसपास यहाँ पर ट्रेड किया है। तो गाइज आप यहाँ पे कोई सी भी ट्रेड ले सकते हैं, हंड्रेड पॉइंट आपको देगा। उसके बाद गाइज देखिए अब मैं आपको बताऊंगा कैसे हमने इंडिकेटर लगाए हैं और क्या क्या इसकी सेटिंग होने वाली है। तो गाइज चलते हैं इंडिकेटर में, और जो सारे इंडिकेटर मैं यहाँ पर रिमूव कर देता हूँ और आपको स्टार्टिंग से बताता हूँ कि कैसे आपको ये इंडिकेटर यहाँ पर लगाने हैं। तो देखिएगा जब मैंने सारे इंडिकेटर यहाँ पर हटा दिए हैं, अब हमारा यहाँ पर कोई भी इंडिकेटर लगा हुआ नहीं है। तो गाइज अब देखिए उससे पहले मैं आपको एक की पॉइंट बताना चाहता हूँ। तो गाइज देखिए अभी ये अभी हम जो है कि इसका टाइम फ्रेम वन आवर कर लेते हैं। वन आवर पर सेट करने के बाद गाइज देखिए थोड़ा सा मैं इसको जूम इन कर देता हूँ जिससे आपको देखने में आसानी हो। अब गाइज अगर आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि हमारा जो मार्केट का सपोर्ट बनना है वो यहाँ पर बनना है, इस पॉइंट पर, यानी कि उनतालीस हज़ार सात सौ के करीब यहाँ पर बनना है। तो ये गाइज मैं यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर देता हूँ जिससे आपको देखने में यहाँ पर आसानी हो। तो लाइन ड्रॉ करने के बाद देखिएगा एक लाइन ड्रॉ करते हैं यहाँ पर हॉरिजॉन्टल। तो देखिएगा जो सपोर्ट बनना है, अब देखिए एक सपोर्ट और है, यानी कि पूरा हम सपोर्ट लेते हैं इसका, यानी देखिए दोनों सपोर्ट यहाँ पर दो सपोर्ट बने हैं। उसके बाद देखिएगा अभी हमारा जो मार्केट है वो सपोर्ट की ओर आ रहा है। तो इसका मीन्स ये है कि गाइस जो हमारा मार्केट है वो अभी डाउन ट्रेंड में जाने वाला है। तो गाइस अभी जब आप नेक्स्ट एंट्री लेंगे तो भी आप डाउन ट्रेंड के ही रेफरेंस से एंट्री लें, क्योंकि गाइस मार्केट हमारा सपोर्ट तक जरूर जाएगा। यदि सपोर्ट को क्रॉस करता है तो मार्केट और नीचे जाएगा, यदि सपोर्ट से बैक पुल बैक करता है तो मार्केट हमारा तभी अप ट्रेंड में जाएगा। लेकिन गाइस अभी जो कंडीशन है वो ये है कि हमारा जो मार्केट है वो हमारा डाउन ट्रेंड में जाने वाला है।
तो गाइज आपको जब भी आपको ट्रेड करना है पहले आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस जरूर देखने हैं कि मार्केट हमारा सपोर्ट पे चल रहा है या रेजिस्टेंस पे चल रहा है, उसी लिए उसी के बाद गाइज आपको ट्रेड करनी है। तो गाइज ये बहुत ही की पॉइंट था जो आपको ध्यान रखना है। और गाइज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें यदि आप इस तरह की वीडियो और पाना चाहते हैं तो। उसके बाद गाइज देखिए अब फाइव मिनट पे इसको सेट कर लेते हैं और गाइज नॉर्मल कैंडल यहाँ पर यूज करने वाले हैं, कोई अदर हम कैंडल यूज नहीं करेंगे। उसके बाद गाइज सिंपली हमें चलना है indicators में और इंडिकेटर में जाने के बाद गाइज आपको यहाँ पर टाइप करना है double E M A with pull back. तो गाइज जैसे ही आप यहाँ पर टाइप करने वाले हैं double E M A with pull back Y sell signal, तो देखिए गाइज यहाँ पे आप एक इंडिकेटर आपको यहाँ पर शो हो चुका है। अब गाइज आपको इस इंडिकेटर को लगा लेना है, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से गाइज इसको कट कर देंगे। कट करने के बाद देखिए गाइज कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। अभी गाइज कुछ समझ में नहीं आएगा तो इसकी सेटिंग में चलते हैं और इसकी सेटिंग करते हैं। अब गाइज देखिए आप चाहे तो इन कलर को भी चेंज कर सकते हैं और आप अगर आप ना चाहें तो इन कलर को चेंज करने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। तो गाइज चलते हैं इसके इनपुट में चलते हैं, क्योंकि गाइज इसके इनपुट में ही हमारी सेटिंग है जो हमें चेंजेस करनी है। अब देखिए गाइज इसको भी आप चेंज कर सकते हैं अगर आप चाहें तो, वरना इसके चेंज करने की कोई रिक्वायरमेंट है नहीं। और गाइज मैं आपको फिर बताना चाहता हूँ यदि आप लॉन्ग एंट्री लेना चाहते हैं तभी आप इस इंडिकेटर का यूज करें। उसके बाद गाइज इसके इनपुट में चलते हैं और इनपुट में जाने के बाद देखिए गाइज जो इसकी back step of pull back है इसको आपको चेंजेस करना है। तो गाइज इसको चेंजेस करने के लिए आपको इसको जो फाइव से रिप्लेस करना है इसको आपको टू कर लेना है। तो गाइज इसको टू कर लेंगे, इसको टू करते हैं। और गाइज ये देखिए E M A one period जो है इसको आपको चेंजेस करना है और आपको इसको फोर्टी कर लेना है, इसको फोर्टी कर लेते हैं। उसके बाद गाइस देखिए जो हमारा E M A two period है इसको आपको रिप्लेस करना है, इसको आपको टेन कर लेना है। तो गाइस सेटिंग को ध्यान से देखना है। उसके बाद देखिए गाइस इसके जो कलर है उसको भी हमें चेंज करना है, यानी जो ब्लू कलर है इसको आपको जो है रेड कलर से रिप्लेस करना है और जो इसका ग्रीन ये रेड कलर था इसको आपको ग्रीन कलर से चेंज करना है, क्योंकि गाइज जो ग्रीन कलर है वो हमारा अप ट्रेंड को शो करता है और जो रेड कलर है वो हमारा डाउन ट्रेंड को शो करता है। तो गाइज ओके प्रेस कर देंगे। अब गाइज देखिए कंप्लीटली सेटिंग यहाँ पर लग चुकी है। अब गाइज देखिए जो इसके वाई एस एल के सिग्नल है ये इन्फॉर्मेशन नहीं देते हैं हमें, राइट। तो गाइज इसको हमको हाइड कर देना है, इसको लेवल्स को आपको अनचेक कर देना है। आप चाहें तो इसको यूज कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर इसको अनचेक कर देता हूँ क्योंकि ये सिग्नल सही नहीं देता है और आप गलत एंट्री ले सकते हैं। उसके बाद गाइज हमारा एक इंडिकेटर और हमने यहाँ पे यूज किया है। तो गाइज चलते हैं फिर से इंडिकेटर में और इंडिकेटर में क्लिक करने के बाद गाइज हमें यहाँ पे टाइप कर लेना है M A C D plus average. तो गाइज यहाँ पे टाइप करेंगे M A C D plus average. तो गाइज जैसे ही आप यहाँ पे M A C D plus average type करेंगे आपको एक इंडिकेटर यहाँ पर शो हो जाएगा। तो गाइज उस इंडिकेटर पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद गाइज देखिए ये इंडिकेटर यहाँ पर लग चुका है। अब गाइज इसकी सेटिंग करनी होगी तो इसकी सेटिंग में चलते हैं और इसकी सेटिंग में जाने के बाद गाइज देखिए आपको जैसा जैसा मैं सेम सेटिंग कर रहा हूँ, यानी जिन बॉक्स को मैं चेक कर रहा हूँ आपको भी सेम ऐसा ही करना है, आपको कुछ अदर चेंजेस नहीं करने। तो गाइज सेटिंग को ध्यान से देख लीजिए और इन सारे बॉक्स को आपको अनचेक कर देना है, सिर्फ इस वाले बॉक्स को आपको रखना है।
तो ध्यान से देखना है गाइज इसकी सेटिंग को, सेटिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट है इसकी। उसके बाद गाइज इसके इनपुट में चलेंगे और इनपुट में जाने के बाद देखिए गाइज आपको चेंज करना है, यानी कि जो M A C D first M A length है इसको आपको रिप्लेस करना है, टेन कर लेना है और इस वाली लाइन को आपको जो है ट्वेंटी सेवन कर लेना है और गाइज इस वाली लाइन को आपको जो है कि ट्वेंटी कर लेना है। M A C D signal length को आपको ट्वेंटी पर सेव कर लेना है। करने के बाद गाइज ओके प्रेस कर देंगे और ओके प्रेस करने के बाद गाइज हमारा इंडिकेटर यहाँ पर लग चुका है। अब देखिए गाइज हमारे यहाँ पर दोनों इंडिकेटर लग चुके हैं, यानी कि हमारी कंप्लीट सेटिंग यहाँ पर हो चुकी है। अब गाइज वैसे कि मैंने आपको बताया था कि लॉन्ग एंट्री के लिए ही इस इंडिकेटर का यूज किया जा सकता है। तो गाइज जब आपको लॉन्ग एंट्री लेनी हो, यानी आप मार्केट से बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिट अर्न करना चाहते हो, तभी आप इस इंडिकेटर का यूज करें। तो गाइज देखिए कंडीशंस मैंने आपको बताई थी, सेम ही आपको कंडीशन यहाँ पर अप्लाई करनी है। और गाइज यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आती है चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और गाइज अगर आप चाहें तो हमारा टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो गाइज इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, thank you so much.